देश की राजधानी दिल्ली में प्रदूशन का स्तर लगतार बढ़ता जा रहा है दिवाली के बाद दिल्ली की हवा इसकदर जहरीनी हो गई है कि सांस के लेना तक मुश्कित हो गया है पटाखे जम कर चले और अभी ये अंदेशा जताया जा रहा है कि प्रदूशन का स्तर अभी और बढ़ सकता है एंसियार की हवा और भी ज्यादा पहले के मुकाबले खराब हो गई है बात करें आनंद विहार की तो यहाँ पर AQY लेवल 395 पर पहुँच गया है जो बेहती खराब स्तिती मानी जाती है तो दिल्ली NCR में हवा की गुडवत्ता बेहत खराब हो गई है दिवाली के बाद दिल्ली की हवा बेहत जहरीरी हो गई है रविवार के मुकाबले दिल्ली और नोईडा के पॉल्यूशन लेवल में जम कर रिजाफ़ा हुआ है जहाँ AQY 276 दरुच किया गया जो बेहत खराब स्तिती में आता है वही नोईडा के स्तिती भी अच्छी नहीं है यहाँ भी AQY 309 रिकॉर्ड किया गया है अंदाजा लगाया जा रहा था कि दिवाली के शुरू होते ही दिल्ली NCR में प्रदूशन का लेवल काफी तेजी से बढ़ेगा और इसका असर अब दिखने भी लगा है अगर दिल्ली NCR में दिवाली की रात पटाखे जलाए जाते हैं तो प्रदूशन का स्तर और भी देखा जा सकता है और भी ज्यादा बढ़ सकता है वही देश के कई राज्यों में खरीफ फसलों की कटाई का समय चल रहा है ऐसे में दिल्ली NCR के छेत्रों में धान की पराली जलाने पर भी स्थिती बेहत बिगड सकती है फिल्हाल किसानों को अपने खेतों में पराली न जलाने की सलहा दी गई है आपको बता दे कि दिल्ली में पटाखे जलाने पर पाबंदी लगाई गई थी इसके बावजूद भी दिल्ली वालों ने दिवाली पर जम कर आतिश बाजी की है पटाखे फोड़े जाने की अगली ही सुबह दिल्ली में प्रदूशन का लेवल काफी ज़्यादा बढ़ गया है दिल्ली के आसपास जगों पर भी प्रदूशन काफी बढ़ा हुआ नजर आया है शाम के वक्त से ही लोगों ने आतिश बाजी शुरू कर दी थी और रात चड़ने के साथ ही पटाखों की आवास और भी ज्यादा तेज होती गई दिवाली के बाद दिल्ली की हवा बहुत जहरीली हो गई है बात अगर नोईटा की करे तो यहां पर EQY 332 पहुँच चुका है तो कि बहुत खराब लेवल माना जाता है आनत बिहार में EQY लेवल 395 पर पहुँच गया है और अभी माना जा रहा है कि प्रदूशन का जो यह लेवल है यह और भी ज़्यादा बढ़ सकता है दिवाली से पहले यह अंदेशा जटाया जा रहा था कि दिवाली के बाद पटाके जलने की वज़ज़ से जो प्रदूशन लेवल है वो काफी जादा बढ़ सकता है और कुछ वैसा ही हो रहा है तो यहाँ पर यह तीन तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं नोईडा, आगरा और मुरादाबाद की यह जो आप धुंद देख रहे हैं कोहरा नहीं है, यह ठंड की वज़र से पढ़ने वाला कोहरा नहीं है बलकि यह पॉल्यूशन है, यह वो प्रदूशन है जो दिबाली की रात पटाखे जलाने की वज़र से हुआ है कई जगों पर पराली जलाने की वज़र से भी पॉल्यूशन लेवल काफी ज़्यादा बढ़ गया है नोड़ा के तस्वीर आपको दिखा रहे हैं जोहां पर EQI लेवल 350 के पार पहुँच चुका है जो कि बहुत खराब स्थिती माना जाता है आगरा मुरादाबाद की भी वही तस्वीरे हैं सुभए के वक्त जो ये धुंद नजर आ रही है ये कोहरा नहीं बलकी ये पॉल्यूशन है अब ये तीन तस्वीरे दिल्ली की आपको दिखा रहे है इंडिया गेट, लोधी रोड और अक्षर धा इंडिया गेट की तस्वीरे आप देख सकते हैं ऐसा लग रहा है मानो सुभए के वक्त जो ठंड की वज़र से कोहरा होता है कुछ वैसा नजरा है लेकिन ये कोहरा नहीं है ये पॉल्यूशन है ये प्रदूशन है लोधी रोड की भी कुछ वैसी ही स्थिती है कई मीटर तक धुन्द की वज़र से गाड़िया दिखाई नहीं देती है रास्ते दिखाई नहीं देते है अक्षर धाम की भी तस्वीरे कुछ यही बया कर रही है इस वक्त दिल्ली एंसियार की जो हवा है वो जहरीली हो गई है माना जा रहा है कि प्रदूशन का लेवल अभी और भी ज्यादा बढ़ सकता है दिवाली से पहले यह अंदिशा जताय जा रहा था कि दिवाली के बाद पॉल्यूशन लेवल और ज्यादा बढ़ सकता है नोईडा में प्रदूशन का स्तर काफी जादा बढ़ गया है और इससे जो एस्थमा के जो पेशन्ट होते हैं जोने सांस लेने की तकलीफ होती है उनके लिए और भी जादा मुसीबत खड़ी हो रहे हैं सांसों में ये जहर खुल रहा है ये लोग घरों से बाहर निकल रहे हैं प्रिकॉशन्स फॉलो नहीं कर रहे हैं लोग मास्क का इस्तमाल नहीं कर रहे हैं जिस वज़े से ये जो जहर है ये आपकी सांसों में घुल रहा है और आपको अंदर ही अंदर काफी नुकसान रहा है लोगों का स्मॉग से जीना मुश्किल हो चुका है सांस लेने में लोगों को दिक्कते आ रही हैं